सितार गंज के मैना जुडी ग्राम के अंदर बना पशुची की साल लेज जिसके अंदर लंबे समय से डोक्टर की अनुपस्तिती देखी जा रही थी शेत्रवासियों की शिकायत पर पत्रकारों की टीम वहां पहुंची और जानकारी ली शेत्रवासियों ने अलग-अलग बयानों में बताया की जॉक्टर साहाब लग-बग जनवरी से यहां नहीं आती है यहां पर महिला जॉक्टर रहती है लेकिन काफी लंबे समय से उनके पती रोही थी यहां पर आते हैं और वो कभी-कभी गाउं में ही आकर चले जाते हैं एक शेत्रवासियों ने बताया की यहां पश्चों को लेकर जब कुछ लोग आते हैं तो मजबूरन उनको सिताल गंज ही जाना पड़ता है क्योंकि यहां जोक्टर नहीं मिलती है पड़ोस में रहने वाले रेखा ने बताया जोक्टर साहाब हमें अस्पताल की चावी दे कर जाते हैं और हम अस्पताल में लगी मक्का वे फसल का ध्यान रखते हैं बाकि हम सुबह ताला खोल देते हैं और श्याम को बंद करते हैं आपको अस्पताल कि नहीं ऊक्ती है और मेरे संग्यान में परकारों किसी नासे राखते के लिए किसी ग्राभी ने परकारों को सिखाए तो अगर अज्यास करूंगरां था जो बदिक वहित रही कर वहाई ती है मेरे संह्गे हैं में जाज़ का दिए और मिंग्रेज का मैं बालिप का माय मешьना है कि जाज़ करता हूँ चाहिए praリों maison द पाले का है कि सिर्डायों समय धर तो कि भी जात्यारी है जाना पड़ता है गाउन हो सकता कहीं जाए हो तो जैजबू मुखे पिजा के और उन पैस्पास्टिकर तलूब करने वादी पता से लिए अगरे अब कुछ चुरी होने के बाद वो चले के स्तार करने वह भाही रहते हैं अब यह कभी कभी आते हैं कोई फोन करें यह वैसे ब पर जहां दे रहती थी और लेकर है यह बहुत देनों से आई अब नहीं आते हैं तो गभी आते हैं कि दोनों लोग आते हैं यह किता नाम क्या है क्या नाम है तो कब से नहीं आए लगवा थे इन हमे लोग लान लाटी निसरेया जाकर हो या तो हैं तो कभ से नहीं कभ तुमने कभ से नहीं देख आए भी तो झाल झाल